नमस्ते, मैं Dr Amit Tiwari हूँ। I am a Consultant Urologist at Manipal Hospital, Palam Vihar, Gurugram. एक चीज़ जो मैं आपके ध्यान में लाना चाहता हूँ वो है लेडीज़ को जो प्रॉब्लम होती है, जो उम्र के साथ बढ़ जाती है, जो मेल्स में भी होती है, और वो है यूरिन लीक की प्रॉब्लम। इसे हम urinary incontinence बोलते हैं, वेयर आपके कंट्रोल के बिना यूरिन एक दो ड्रॉप बाहर निकल जाता है। फीमेल्स में इसके रीज़न दूसरे होते हैं, मेल्स में दूसरे होते हैं। देयर आर फोर टाइप्स। एक स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस होती है, एक अर्ज इनकॉन्टिनेंस होती है, एक मिक्स्ड होता है, एक ओवरफ्लो होता है। थोड़ा सा ब्रीफ मैं चारों के बारे में बोलूँगा आपको। स्ट्रेस मतलब जब आप खांसी कर रहे हो, या फिर आप उठ के बैठ रहे हो, या फिर आप हंस रहे हो, या कोई भी ऐसा काम जिससे पेट पे प्रेशर पड़ रहा हो, उस समय अगर यूरिन लीक हो रहा है तो इसे स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस बोलते हैं। ये मोस्टली फीमेल्स में होता है और यूजुअली पोस्ट मेनोपॉजल में होता है, यानी कि 50-60 साल के बाद। इसमें आपकी नीचे की मसल्स, पेल्विक मसल्स वीक हो जाती हैं because of the lack of hormones, और यूरिन का कंट्रोल यूजुअली चला जाता है। दूसरा होता है अर्ज। अर्ज इनकॉन्टिनेंस ये होता है कि आपको यूरिन का प्रेशर लगा, आप बाथरूम तक गए और बाथरूम तक पहुंचने के पहले ही आपको कुछ ड्रॉप्स यूरिन से निकल गए। ये यूजुअली इन्फेक्शन में होता है, चाहे वो मेल्स हो चाहे वो फीमेल्स हो, किसी भी एज में। तो अगर आप अर्जेंसी है तो सबसे पहले हमें यूरिन की इन्फेक्शन रूल आउट करनी है। दूसरा स्टोन्स में हो सकता है, अगर वो स्टोन लोअर यूरेटर में फंसा हुआ तो ब्लैडर के बहुत पास। तीसरा होता है मिक्स्ड, यानी कि mix of stress and urge, usually females में होता है और इसके कॉजेज डिफाइंड हैं, it needs to be evaluated. और लास्ट है ओवरफ्लो इनकॉन्टिनेंस, जो यूजुअली उनमें होता है जिनमें डायबिटिक सिस्टोपैथी या फिर स्पाइनल कॉर्ड की प्रॉब्लम है, या फिर मेल्स जिनकी प्रोस्टेट बहुत दिन से एनलार्ज है। इसमें क्या होता है कि ब्लैडर ऑलरेडी भरा हुआ है, उसमें जो यूरिन आप निकल रहा है वो ओवरफ्लो होता है। ओवरफ्लो एज इन किसी कोई मटका भरा है और ऊपर किडनी से अगर थोड़ी सी यूरिन आ रही है तो ब्लैडर में इतनी जगह नहीं है कि वो उस यूरिन को एकोमोडेट कर पाए और वो ओवरफ्लो हो जाता है यूरिन के रास्ते, which again presents as incontinence. Incontinence can be socially bothering. आप कहीं बाहर हो, आपको यूरिन लीक हुआ, मतलब obviously no one likes it and you get so conscious that आप बाहर जाना बंद कर देते हो। तो पॉइंट इज कि it has to be evaluated at the right time. इसकी ट्रीटमेंट है, चाहे वो मेल्स में हो चाहे फीमेल्स में हो, चाहे किसी भी एज में हो, चाहे कोई भी तरह का इनकॉन्टिनेंस हो, it is curable. Point is you need to contact your urologist. Thank you.